अब्रिवरिवन वेल्कम टर अकेडिंग्स फूर सीएसी दोस्तों अकेडिंग्स फूर सीएसी आप लोग के लिए सरसटमी बिपीएसी की प्रारंबिक परिछाओं से समंदित एक बहुत ही महकून अपडेट्स लेकर आया है आप सभी जानते होंगे कि इस हाल ही में बिपीए चुनाब करवाजाने के बात की जिसके अंशार पहला चरण 25 सिर्टमबर को होगा और लास्ट चरण 12 दिपसंबर को आयज्जित किया जाएगा तो 12 दिसंबर को पंचयाच चुनाब को लास्ट चरण होगा और 12 दिसंबर को ही सरसटमी BPC की प्ररंबिक परिशाएं आज़ित करवाई जाएगी तो इस दिश्टी कौन से अधी देखें तो 12 दिसंबर की जो तीथी है वहाँ बिहार के लिए काफी मात्पून हो जाता है खासका बिहार के परिशार्थियों के लिए काफी मात्पून हो जाता है क्योंकि 12 दिसंबर को सरसटमी BPC की प्ररंबिक परिशाएं आज़ित करवाई जाने से समंधित बिहार लोकसिवा आयोग द्वारा निर्ने लिया जा चुका है अब हम लोग देखते हैं कि क्या पंचयाद चुनाब करवाई जाने के कारण यह जो 12 दिसंबर की तीथी है वह अस्थागित किया जा सकता है या नहीं तो यदि बिहार लोकसिवा आयोग द्वारा जारी किये जाने वाले समभावित परिशाओं की बिवरनी को देखें तो देखिए बिहार लोकसिवा आयोग नो लिखा है छठा नंबर कॉलम पे कि सरशठमी बिपेसी सन्युक्त प्रारंबिक परित्योगता परिच्छा बारा दिसंबर दोजारे की सीसीवी को आयोट की जाएगी हलाकि इसके अंतरगत जो नोट में एक महत्कुम सेंटेंस लिखा हुआ है देखिए मैं कलम चेंज करके बता दे रहा हूँ वह लिखा हुआ है कि आप परिहाज कारणों से उपरिक तिथियों में परिवर्तन हो सकता है अब हम लोग यहां देखते हैं कि क्या पंचैत चुनाब करवाय जाने के कारण 12 दिसंबर की तिथि में परिवर्तन किया जा सकता है या नहीं तो फ्रेंट पंचयात चुनाब करवाये जाने के कारण अनेक परिचार्थी भी होंगे जो पंचयात चुनाब में मतदान करेंगे तो ऐसी स्थिती में बिहार लोक्सिवा योगदारा 12 दिसंबर को सरसथमी BPC के प्रारंबिक परिच्छाएं आयोजित करवाना थोड़ा मुश्किल दिख रहा है क्योंकि अनेक बिहार में या हर राद में यह देखने को मिलता है कि प्राया अस्कूलों में या बिद्यालियों में मतदान केंदर का निर्मान किया जाता है तो ऐसी स्थिती में बिहार लोक सिवा आयोग द्वारा 12 दिसंबर को सरसथमी BPC की परिच्छाएं आयोजित करवाना मुश्किल दिख रहा है और ऐसी स्थिती में जो मतदान का अधिकार समिधान द्वारा जो कानूनी अधिकार परदान किया गया है उसका भी उलंगन हो सकता है तो ऐसी स्थित बिहार लोक सिवा आयोग द्वारा 12 दिसंबर की तिथी को सरसथमी BPC की परिच्छाएं आयोजित करवाने के लिए अस्थगित की जा सकती है हो सकता है कि कुछ दिन में बिहार लोक सिवा आयोग इससे समंधित एक नोटिफिकेशन जारी कर दे धन्यवाद